इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Hydrazide 12.5 Tablet एक मूत्रवर्धक वाटर पिल दवा है जिसका इस्तेमाल हाइपरटेंशन, हाई ब्लड प्रेशर के इलाज के लिए किया जाता है। यह दवा शरीर में अतिरिक्त तरल स्तर को कम करती है और हृदय, लीवर, किडनी या फेफड़ों की बीमारी से जुड़े एडिमा, द्रव अधिभार का इलाज करती है। Hydrazide 12.5 Tablet आपको पेशाब के माध्यम से अतिरिक्त पानी की कमी करवाता है। इसका उपयोग अकेले या अन्य दवाओं के संयोजन में किया जा सकता है। रात में बार बार पेशाब आने से बचने के लिए यह दवा दिन में ही लेनी चाहिए। आपको इस दवा को डॉक्टर द्वारा बताई गई खुराक और अवधि में लेना चाहिए और डॉक्टर की सलाह के बिना इसे कभी भी अचानक से बंद नहीं करना चाहिए। उच्च रक्तचाप वाले अधिकांश लोग बीमार महसूस नहीं करते हैं, लेकिन यदि आप इस दवा को लेना बंद कर देते हैं तो आपकी स्थिति और ख़राब हो सकती है। इससे आपका रक्तचाप फिर से बढ़ सकता है और हृदय रोग और स्ट्रोक का खतरा बढ़ सकता है। अपने रक्तचाप की नियमित जांच करवाना महत्वपूर्ण है। यह दवा उपचार कार्यक्रम का केवल एक हिस्सा है, जिसमें स्वस्थ आहार, नियमित व्यायाम, धूम्रपान बंद करना, शराब का सेवन कम करना और वजन कम करना भी शामिल होना चाहिए। आप इस दवा को लेते समय सामान्य रूप से खा सकते हैं, लेकिन कोशिश करें कि नमक का सेवन कम करें। इस दवा के आम Side effects में सिरदर्द, जी मिचलाना, चक्कर आना और कमजोरी शामिल हैं। अपने चिकित्सक से परामर्श करें यदि ये दुष्प्रभाव आपको परेशान करते हैं। इस दवा को लेने से पहले बेहतर होगा कि आप अपने डॉक्टर को बताएं कि क्या आप किसी किडनी या लीवर की बीमारी से पीड़ित हैं। साथ ही गर्भवती महिलाओं और स्तनपान कराने वाली माताओं को इसे लेने से पहले डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। आपको इस दवा के अलावा अन्य सभी दवाओं के बारे में डॉक्टर को सूचित करना चाहिए जो आप ले रहे हैं। इस दवा का उपयोग करते समय गुर्दा समारोह और इलेक्ट्रोलाइट्स की नियमित निगरानी महत्वपूर्ण है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।